Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Study Hub. तो लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था काराकोटा एम्पायर, आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। काराकोटा एम्पायर जो है इसे नागाज भी कहा जाता है। फाउंडर इनके थे दुर्लभ वर्धना। ह्यून सैंग ने इन्हीं के टाइम पे विजिट किया था इंडिया में सेवन सेंचुरी एडी में वाया बारामूला। ठीक है, he stayed here for two years. इसके बाद इनकी कुछ बुक्स हैं जिनमें कश्मीर का मेंशन किया गया है, सी यू की और किया शिमिलो। ठीक है, इसके बाद another important ruler of Karakota empire जो कि थे प्रतापादित्य। प्रतापपुरा इन्होंने फाउंड किया टाउन, जिसे तापर भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूलर थे ललित आदित्य मुक्तापिदा, बहुत इंपॉर्टेंट नाम हो जाता है। इनका जो पीरियड था वो था 724 टू 760 एडी। ग्रेटेस्ट रूलर इन्हें कहा जाता है, world conqueror, known as Samudragupta of Kashmir, Alexander of Kashmir. तो अलेक्जेंडर ऑफ कश्मीर इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने काफ़ी सारी जो एरिया था उसे कंक्वायर किया था, जैसे कि पंजाब, कन्नौज, तिब्बत, लद्दाख, बदाख्शान, ईरान, बिहार, गोदा बंगाल में था, कलिंगा उड़ीसा में, साउथ इंडिया, गुजरात, मालवा, मरवार और सिंध। तभी इन्हें अलेक्जेंडर ऑफ कश्मीर कहा गया। इन्होंने रूल किया 36 ईयर्स। इसके बाद ये जो पिक्चर्स हैं ये रियल पिक्चर्स इनकी लगाई है। इसके बाद आता है कमांडर इन चीफ इनके थे चनकौर्या, कोर्ट पोएट थे भावभूति। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे कि बिल्ट किया था इन्होंने कैपिटल नियर खीर भवानी, परिशपोरा इन्होंने फाउंड किया। खीर भवानी जो है ये गांदरबल में है, ठीक है, तुलमुल विलेज में। आपने हमारे सभी लेक्चर्स अगर देखे हैं तो आपको पता होगा, जैसे कि टूरिस्ट डेस्टिनेशन हमने कवर किया है उसमें सब चीज़ें जो हैं कवर की गई हैं बहुत अच्छे तरीके से। तो ज़रूर विज़िट करें हमारे चैनल Study Hub पर और ज़रूर देखें। इसके बाद ये जो खीर भवानी के पास एक कैपिटल इन्होंने बिल्ड किया परिशपोरा, ठीक है, सिटी ऑफ प्लेजर इसे कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद इन्होंने बिल्ड किया था मार्तंड सन टेम्पल, जिसे स्प्रिंग ऑफ कश्मीर वैली भी कहा जाता है। ये जो पिक्चर्स हैं ये लगा रखी हैं साथ साथ में, तो आपके अगर पिक्चर्स सामने हैं तो आपके माइंड में स्ट्राइक कर जाता है। ठीक है, उसके बाद जो मार्तंड सन टेम्पल है इन्होंने अनंतनाग में बनाया, मार्तंड अनंतनाग में। Vanished Turks and defeated Yashovarman, Yashovarman को इन्होंने डिफीट किया, कन्नौज के यशोवर्मन को। ठीक है, इसके बाद two more rulers of Karakota empire जो कि थे जयपिदा एंड विनयादित्य। ठीक है, जिनका मेंशन किया गया है in the new book of Tang, जो कि एक चाइनीज बुक है। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे मीडिएबल हिस्ट्री, ठीक है। तो मीडिएबल हिस्ट्री में सबसे पहले जो डायनेस्टी है वो है उत्पाला डायनेस्टी, ठीक है। तो इनका जो टर्म है वो है 855 टू 1003 एडी। फाउंडर जो है अवंती वर्मन, इन्होंने फाउंड किया अवंतीपुरा, झेलम जो रिवर है उसके साथ। इसके बाद पीएम जो थे वो थे शेरू, ठीक है। इंजीनियर थे सुया, जिन्होंने काफ़ी सारे जो है वो कैनाल्स फाउंड किए, रिपेयर किया, जैसे कि डैम जो है इनके द्वारा बनाया गया। सुया जो है उन्होंने सुयापुरा जो कि एक टाउन है सोपोर में, तो वो इन्होंने फाउंड किया। उसके बाद रिपेयर किया ओल्ड कैनाल, कंस्ट्रक्शन की स्टोन डैम की by draining water of Jhelum river, ठीक है। Checking the floods and famines. तो ये जो इंजीनियर थे सुया, इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन्होंने टाउन बिल्ड किया, इन्होंने आ, कुछ डैम्स हैं वो कंस्ट्रक्ट करवाए, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। किसके इंजीनियर थे? उत्पाला डायनेस्टी में अवंती वर्मन के, तो इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट जो है एस्टैब्लिश किए टेम्पल्स शिवा और विष्णु। अब किसने एस्टैब्लिश किए? अवंती वर्मन ने। शिवा टेम्पल जो था वो है अवंती अवंतिस्वरा और अवंतिस्वामिन, नाम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अवंती वामिन जो है वो डिस्ट्रॉय किया था सुल्तान सिकंदर ने। ये जो पिक्चर्स लगा रखी हैं साथ साथ में, ये अवंतिस्वारा है और ये अवंतिस्वामिन है। पिक्चर्स से भी आपके एकदम माइंड में स्ट्राइक कर जाती हैं चीज़ें। इसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट रूलर है मीडिएबल के, वो है शंकर वर्मन। इन्होंने इम्पोज किया था बैगर सिस्टम। सुगंधा जो है नेक्स्ट रूलर हैं जो कि वाइफ थी शंकर वर्मन की ही, शंकर वर्मन की वाइफ थी सुगंधा। उसके बाद सूर्यवर्मन लास्ट रूलर रहे। तो इस तरह से भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि उत्पाला डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे, तो वो थे सूर्यवर्मन, ठीक है। तो इसी तरह से नेक्स्ट हम चलते हैं गुप्ता डायनेस्टी पे। गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर पर्व गुप्ता, पर्व गुप्ता है गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर। इसके बाद श्याम गुप्ता, श्याम गुप्ता को दीद खीमा भी कहा जाता है। इन्होंने मैरी किया दीदा से, क्वीन दीदा से, जो कि डॉटर थी रूलर ऑफ लोहारा पुंछ से, ठीक है। पुंछ की जो रूलर की डॉटर थी उनसे मैरी करते हैं श्याम गुप्ता, ठीक है। तो दीद खीमा इसे कहा गया क्योंकि जो श्याम गुप्ता थे वो एक मेयर पपेट की तरह काम करते थे, मतलब जो भी उनकी वाइफ जो है उनसे करवाती थी या करने को कहती थी वो वही काम करते थे, तो इसे इसीलिए इसे इन्हें कहा गया दीद खीमा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है रूलर बनते हैं वो है अभिमन्यु।
इसके बाद अभिमन्यु के बाद जो है दीद, जो क्वीन दीदा थी, जो कि श्याम गुप्ता की वाइफ थी, वो एज ए रूलर जो है वो आ जाती हैं गुप्ता डायनेस्टी में। तो इस टाइम पे क्या होता है कि महमूद ऑफ गजनी जो है वो ट्राई करते हैं कैप्चर करने को वैली को, दो बार जो है कैप्चर करने की कोशिश करते हैं वैली को, बट फेल हो जाते हैं। तो after the death of queen Dida in 1003 AD क्या होता है, ये जो क्राउन है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता है टू संग्राम राजा, ठीक है, जो कि बेटे थे क्वीन दीदा के भाई के, उदयराज के बेटे थे संग्राम राजा, उन्हें क्राउन जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो नेक्स्ट जो थे वो थे संग्राम राजा, ठीक है। इसी के साथ नेक्स्ट जो है लोहा लाहौरा जो डायनेस्टी है वो स्टार्ट हो जाती है। ये हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, अगर आप इंजॉय कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे लाहौरा डायनेस्टी और बाकी जो रहती हैं डायनेस्टीज़ वो हम कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.